नमस्कार दोस्तों सरकारी जोब ग्यान के ओपीशेल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में हम बात करेंगे आर्पियप रिक्रूट्पेंट टुटाउचल 23 के बारे में जियां दोस्तों रेल्वे प्रोटेक्शन फोर्स की तरब से निकाली गई लेटेस्ट वेकेंशी की अपडेट के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे सो आर्पियप की तरब से कॉस्टिबल एंट सबस्पेक्टर के पदों पर काफी अच्छी काशी वेकेंशी रखी गई हैं जिनके लिए आप अपना ओनलाइन अप्लिकेशन फोर्म संबिट कर पाएंगे सो वीडियो को लगशेक जिरूर देखेगा क्योंकि इस वीडियो में हम जानेंगे कि यहाँ पर आपकी एज लिमिट क्या रखी जाएगी आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रखा जाएगा कब से कब तक आप इस बरती के लिए अपना ओनलाइन एप्लिकेशन फोर्म समिट कर सकते हैं और आपको यहाँ पर परमत पेस्केल कितना प्रवाइड किया जाएगा इन सभी टॉपिक के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे सो वीडियो को लेक्शेक जरूर देखेगा साथी में दूस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट कने चाऊँगा अगर अभी तक आपने अमारे यूटुब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अमारे यूटुब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और गंटी के बेटन को जरूर दबा लें ताकि इसी तरीकी की लेटेस्ट गोर्मेंट जापस्टी इंफोर्मिशन आपको सबसे पहले मिल सके सो चली प्रेंट सबसे बेले आपको इसकी ओपिशल एपसाइट पर आ जाना है जिसका लिंक माँ आपको नीची डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रुवाइड कर दूँगा जहां से आप इस बरती के लिए इसका ओफिशल लोडी पीकीसिन डाउनलोड कर सकते साथी में इस बरती के लिए अपना ओनलाइन अप्लीकीसिन फोर्म सम्वीट कर सकते सुप्रिट्स यहां से आप इसली चेक कर सकते हैं आर्पियव कोश्टिबल रिक्रुट्मेंट उठाओ जेंट 23 के लिए जो विकिंसी यहां पर रखी गई है अगर हम इनके ओवरी व्यू के बारे में बात के लिए तो आप इहां से इसली चेक कर सकते हैं आर्पियव कोश्टिबल विकिंसी तुठाओ जेंट 23 के लिए जो आपका रिक्रुट्मेंट और्गेंजिसन नेम रहीगा यह रेल्वे रिक्रुट्मेंट बोड रर्र भी रहीगा अरर्र भी की तरब से आपकी इन विकिंसी को और्गेंज कर भाये जेगा name of the post के बारे में बात के लिए तो costable and sub inspector के पद पर आपको ये vacancies देखने को मिल जाएंगे and total number of vacancies यहां पर 12,500 vacancies expected रखी गई है so जो आपकी संभावित vacancies हैं ये भी आपकी काफी अच्छी काशी vacancies आपको देखने को मिल रही है 12,500 पुष्ट पर आपको vacancies देखने को मिलेंगी job location आपकी all over India रहीगी all over India आपको कहीं पर भी a job provide की जा सकती है and दूस्तो all over India के male and female बहुत candidate अपना application form संभेट कर पाएंगी salary के बारे में बात करने तो आपको यहां पर basic pay skill मिलने वाला है वो 52,200 रुपे दिया जाएगा और 2000 रुपे आपको यहां पर grade पर मिलने वाला है so काफी अच्छी कासी salary आपके आपर बनने वाली है जो की level 5 उसे आपकी salary बनेगी and दूस्तो आपकी जो है last date जल्दी आपको update कर दी चाहेगी category के बारे में बात कर लिए तो railway के आपको government job यहां पर provide की जाएगी and official website आपकी Indianrailways.gov.in रहीगी जिस पर जाकर के आप अपना application form submit कर सकते हैं application fees के बारे में बात कर लिए तो general OBC और AWS category को 500 रुपे application fees जमा करवानी होगी साथी में SC और SD category को 250 रुपे application fees जमा करवानी होगी आप अपनी application fees को online payment mode के मैध्यम से इजली जमा कर सकते हैं and साथी में दूस्तों post name या फिरिलेजबिल टे काइटेरियाज के बारे में बात कर ले तो देखे कोस्टिवल male and female के लिए अगर आप apply करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको 10,000 vacancies expected देखने को मिल जाएंगी जो कि आपकी संभावित vacancies यहाँ पर रखी गई है and qualification में जो भी candidate अपना 10th class पास कर चुका है वो candidate यहाँ पर आप विदिन कर सकते हैं सब inspector post के लिए आपको 2500 plus expected vacancies देखने को मिलेंगी and graduate degree past candidate अपना application form submit कर सकते है मतलब कि दोस्तों अगर आपने किसी भी board, किसी भी university या फिर किसी भी इंस्टूर से अपना 10th class और graduation कर सकते हैं तो आप इस बर्थी के लिए आपी दिन कर सकते हैं आपको बेसिक पेस के लिए हापर 2200-2200 रूपे दिया जाएगा साथी में 2000 रूपे आपका इहां पर grade बनेगा and आपको जो total in hand salary हाँ पर दी जाएगी वो level 5 से दी जाएगी आपको सबिस्पक्टर post के लिए 35400 रूपे तक आपको salary मिलेगी जो कि आपके काफी अच्छी कासी salary यहां पर बन जाती है अगर हम बात के लिए दोस्तों meal candidate के लिए जो आपका PST यहां पर candidate कर बाए जाएगा जो आपका physical standard test रहेगा इसमें general OBC और SC category के लिए जो minimum height रखी गई है यह 165 cm रखी गई है मतलब कि दोने ही condition में आपका यहां पर 5 cm का फुलाव आपके chest में होना चाहिए इसे के साथ में अगर आप पाड़ी चेत्र के candidate है तो भी आपको यहां पर कुछ से relections देखने को मिल जाएगा बात करती ही दोस्तों female candidate के लिए जो आपका efficiency test के बारे में बात के लिए जो आपका endurance test रहीगा तो दीखे male candidate के लिए 1600 मिटर की दोट रहीगी जिसे 5 मिनट और 45 सेकंड में कम्प्लीट करना होगा वह ही 14 फिट की long jump रहीगी और 4 फिट की high jump आपकी रहने वाली है इसी के साथ में female candidate के लिए 800 मिटर की दोट रहीगी जिसे 3 मिनट और 40 सेकंड में कम्प्लीट करना होगा long jump यहाँ पर 9 फिट की रहीगी और 3 फिट की high jump आपको देखने को मिल जाएगी दोस्तों दोने ही condition में आपको high jump और long jump में 3-3 chance देखने को मिल जाएगी running में आपको कोई भी extra chance यहाँ पर वाइड ही किया जाएगा selection process के बारे में बात कर लें कि आपका RPF के लिए selection process क्या रहीगा तो देखे सबसे पहले आपका computer based test जो की CBT रहीगा यह conduct करवाई जेगा इसके बाद माँ आपका physical efficiency test और physical standard test conduct करवाई जेगा देन आपका document certification और medical examination conduct करवाई जेगा तो यह आपके कुछ system रहेंगे जिनके अधार पर आपको final selection यहाँ पर मिलने वाला है बात करती है दूस्तों RPF costable and sub-spector के लिए जो आपका exam pattern रहीगा इसके बारे में तो देखे आपका mode of exam रहीगा यह online रहेगा 90 minute का आपको यहाँ पर time provide गया जाएगा साथी में प्रतेक गलत आंसर देने पर आपके यहाँ पर number भी काटे जाएगे मतलब कि जो आपकी negative marking रहीगी यह 0.25 mark रहीगी और 120 questions आप से पूछे जाएगे General intelligence and reasoning से आपके 35 question 35 number के रहेगे बात करते हैं दूस्तों how to apply के बारे में कि किस तरीकी से आप अपना online application form घर बैट करके अपने mobile के मैध्यम से submit कर सकते हैं तो देखे दूस्तों यहाँ पर आपको कुछ step provide किए गए हैं आप इने steps को follow करके easily अपना online application form घर बैट करके अपने mobile के मैध्यम से submit कर सकते हैं तो अगर आपको अपना online application form submit करने में किसी भी प्रकार की problem का सामना करना पड़ रहा है तो आप मुझे नीचे comment box में next video के लिए message कर सकते हैं मैं आपके लिए जल्दी से एक नई वीडियो ले करके आ जाऊँगा जिस मैं आपको बताऊंगा कि आपकी इस तरीकी से अपना online application form घर बैट करके अपने mobile के मैध्यम से submit कर सकते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको चैनल को subscribe कर लेना है घंटी के बटन को जरूर दबा लेना है ताकि जब भी मैं आपके लिए वो वीडियो अप्लोड करो तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए इसी के साथ में दोस्तों important links के बारे में बात करें तो apply online का link and official notification का link आपको नीचे description box में मिल जाएगा जहां से आप इस बरती के लिए इसका official notification डाउनलोड कर सकते साथी मैं इस बरती के लिए अपना online application form सब्मिट कर सकते हैं सलेबस का link भी आपको नीचे description box में provide कर दूँगा जहां से आपके सलेबस जो है हिंदी format में डाउनलोड कर सकते हैं सो उमिद करता हूं दोस्तों इस बरती से समन्दी सारी की सारी information आप सभी को मिल गई होगी तो वीडियो के इस लगिया नीचे कमेंट करके जरूर बताना वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर करना बिलकुल मत बूलना अगर आप हमारी यूटीब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहें तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंती के बटन को जरूर दबा ले ताकि इसी तरीके की लेटेस्ट गॉर्मेट जाप्स के information आपको सबसे पहले मिल सके सो चलिए प्रेंट से इस वीडियो में सिर्फ इतना ही मिलता अगली वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार बाइट जैहिन दोस्तो